श्रीनगर लेह नेशनल हाईवे को मिलाने वाला Wayil पुल खस्ताहाली की वजह से लोगों की ज़िंदगियों के लिए परेशानी का बायस बन चुका है। उन्नीस सौ बयानवे के तबाहकुन सैलाब के बाद इस पुल को काफ़ी नुकसान हुआ था, जिसके बाद इस पुल की मरम्मत की गई और ये पुल सिर्फ यकतरफा ट्रैफिक के लिए ही बहाल किया गया। ताहम यकतरफा ट्रैफिक की वजह से यहाँ पर अक्सर व बेशतर ट्रैफिक जाम रहने से मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मुकामी लोगों ने गुज़श्ता कई दहाइयों से दो तरफा पुल की तामीर का मुतालबा किया था, जिसके बाद पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से नए पुल की मंजूरी दी गई। इस दो तरफा पुल की तामीर का काम साल 2018 में शुरू किया गया, ताहम अभी तक ये मुकम्मल नहीं हुआ है, जिसकी वजह से पुराने पुल से ही फ़िलहाल ट्रैफिक जारी है। सरपंच शौकत अहमद ने बताया कि उन्होंने बार बार इंतज़ामिया से दरख्वास्त की कि जब तक नए पुल पर काम मुकम्मल होगा तब तक वो पुराने पुल की अच्छी तरह से मरम्मत करे ताकि लोगों को मज़ीद मुश्किलात का सामना न करना पड़े। पेश है Glacier Times की ये रिपोर्ट।
देखिए जो Wayil bridge है, इस पे काम लग गया है। पहले तो हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से बहुत शुक्रगुजार है कि इन्होंने नए ब्रिज का इसका काम शुरू कर दिया, बहुत तेज़ी से काम चल रहा है। लेकिन एक परेशानी है, जो ये पुराना ब्रिज है इसकी तरफ ये तवज्जो नहीं दे रहे हैं। आप देख रहे हो कि इसमें कितनी वो डैमेज हो गई है, जो इसके वो प्लेट होते हैं इनमें डैमेज हो गई है। को तो ये जो इसका department R and B department है, ये बिल्कुल इसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा है, क्योंकि इसे जानी और माली का भी नुकसान हो, हो सकता है। तो यहाँ पे आज आपको पता है कि आजकल टूरिस्ट का बहुत प्रेशर है इस ब्रिज पे, तो इनकी तरफ ये बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे रहे। इनको लगा कि शायद ब्रिज कंप्लीट हो गया, तो पता नहीं इस लास्ट ऐसे लास्ट दिसंबर तक तो ये कंप्लीट हो जाएगा। इनका कहना है लास्ट दिसंबर तक ये कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन तब तक कम से कम इनको सोचना चाहिए कि ये जो पुराना वाला ब्रिज है ये इनको ठीक करना है, कम से कम इसमें रिपेयरिंग करनी चाहिए। इससे पहले भी दो साल डेढ़ साल पहले उन्होंने काम किया, इसमें जो ठेकेदार जो इन्होंने टेंडर निकाला था उसमें जो उन्होंने पैसे निकाले उन्होंने किया ही नहीं कुछ, उसमें खाली उसमें ये प्लेट वो उसकी पलटी की है और नया कुछ डाला नहीं है। अब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से यही रिक्वेस्ट है हमारी कि कम से कम इस पुल पे वो ध्यान दे, पुराना वाला जो ब्रिज है अभी जो डैमेज हो चुका है इस पर कम से कम रिपेयर होना चाहिए। कम से कम जो ये टू व्हीलर टू व्हीलर्स हैं उनको ज़्यादा खतरा उन्हीं को है, यहाँ पे कैजुअलिटी भी हो सकती है। कम से कम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इसकी तरफ ध्यान देनी चाहिए कि ये इस पर रिपेयरिंग होनी चाहिए।